जी हाँ नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे van vibhag bharti 2024 के बारे में। यहाँ पे वैकेंसी निकली हुई है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में फॉरेस्ट गार्ड की। इसके अलावा रेंजर के पदों पे ये वैकेंसी निकाली गई है। साथ ही साथ इसमें गार्ड में दो तरह के गार्ड है, एक तो नॉर्मल जो गार्ड होते हैं फॉरेस्ट में, इसके अलावा यहाँ पे जो वन्य जीव अभ्यारण्य होते हैं या फिर जो फॉरेस्ट एरियाज होते हैं वहाँ पे भी गार्ड की वाइल्ड लाइफ गार्ड करके यहाँ पे एक वैकेंसी निकाली गई है। तो ये टोटल मिला के सात आठ हज़ार के करीब पद है। और अगर आपने बारहवीं क्लास पास कर रही है तो, या फिर बारहवीं क्लास में अगर आप हो, आपका रिजल्ट अवेटेड है तो भी आप गार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे ग्रेजुएशन फाइनल ईयर में हो तो आप रेंजर के पद के लिए एलिजिबल है और गार्ड के लिए भी एलिजिबल है, तो ये आप ध्यान रखना। इसके अलावा महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों ही यहाँ पे इसमें आवेदन कर सकते हैं। अप्रैल महीने की ये वैकेंसी है, पूरी डिटेल डिस्कशन करेंगे, शुरू से लेकर एंड तक इस वीडियो के साथ में आप बने रहिए।
दोस्तों जो
जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में रिक्रूटमेंट निकली हुई है उसके बारे में शॉर्ट डिटेल दे देता हूँ। यहाँ पे जो वैकेंसी है सात हज़ार आठ सौ उनचास पदों पर फॉरेस्ट गार्ड, रेंजर और एनिमल कंजर्वेटर की वैकेंसी है। इसके अलावा अठारह से चालीस साल की अगर आप बीच में आते हो, जिसमें रिलैक्सेशन शामिल है तीन साल ओबीसी और पाँच साल एस सी एस टी का, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हो। आवेदन डेट्स यहाँ पे देख लीजिए। सबसे पहले जो डेट्स रहेगी यहाँ पे बारह चार दो हज़ार चौबीस से यहाँ पे ये आप अप्लाई कर सकते हो चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस तक। इसके अलावा टेंटेटिव है ये लास्ट वीक 2024 जून महीने में एग्जामिनेशन, ये आप ध्यान रखना। इसके अलावा यहाँ पे जो फर्दर डिटेल्स है, कैसे आपका gender, height, chest, running criteria, क्या फिजिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए, वो सारा सब कुछ यहाँ पे गार्ड और वाइल्ड लाइफ गार्ड के लिए अलग अलग दे रखा है। रेंजर के लिए भी वही सेम क्राइटेरिया फॉलो होगा, ये आप ध्यान रखना। इसके अलावा एग्जामिनेशन कैसे रहेगा, रिटन टेस्ट में क्या क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो एक से अस्सी क्वेश्चंस, एक सौ अस्सी मार्क्स के दो घंटे का टाइम रहेगा। Reasoning, current affair, general intelligence के क्वेश्चंस, मैथ्स वाले रीजनिंग, जो भी मतलब सेम रहता है वही रहेगा। इसके अलावा जो एज लिमिट है अठारह से सत्ताईस साल प्लस तीन साल रिलैक्सेशन, पाँच साल रिलैक्सेशन है, ये आप ध्यान रखना। ये गार्ड के लिए बता रहा हूँ मैं। इसके अलावा क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो गार्ड के लिए यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास पर रखा गया है, तो बारहवीं क्लास पास अगर आपने कर रखी है आप आवेदन कर सकते हो। वहीं वाइल्ड लाइफ रेंजर और कंजर्वेटर के लिए ग्रेजुएशन रखा गया है, तो ग्रेजुएशन वाले दोनों ही पोस्ट के लिए एलिजिबल है। इसके अलावा पूरी डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा। सैलरी की बात करें, यहाँ पे स्टार्टिंग सैलरी यहाँ पे बीस बाईस के करीब आपको मिलेगी, गार्ड की मैं बात कर रहा हूँ। वहीं पच्चीस छब्बीस के अराउंड यहाँ पे जो भी मतलब यहाँ पे तीस के आसपास हो सकती है, जो भी टी डी अलाउंसेज होता है उसको मिला के स्टार्टिंग में कंजर्वेटर की, तो ये आपकी सैलरी पैकेज रहेगा, ध्यान रखना। और पूरी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। धन्यवाद।